अगर आपका भी लैप्टॉप कुछ जादा ही डाटा कंजूम करता है तो इन 5 सेटिंग्स को अप्लाई कर लेना उसके बात बहुत ही कम डाटा यूज होगा मेरे साथ भी सेटिंग्स को अप्लाई जरूर करना वीडियो लाश्ट तक देखना इसके मत करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है हाई देर आई ममनिस कुमार जैसवाल है परले सेटिंग के लिए सर्च वाले उप्सन पे क्लिक करना है जो आपके स्टार्ट बटन की साइड में होता है इसको टॉट्च करना है उसके बाद आपको यहाँ पर सेटिंग्स में जाके आपको ऑ्टोमेटिक जो अप्डेट्स ह आपको ऑफ्टे में जितने भी आपकू इसको आफ करना है ठीक है और सारे चारो आपसन को आफ करना है गई हो पहली सेटिंग सब्सक्राइब में पें रहे हैं र Rapha थिसे सच करना हे SUR अपरविसस को आफ्ट करना है कितर सब्सक्राइब दॉरे के बाद को यह सो नोने के पाद आप को कॉड्रॉल डाउन के ना नीचे अपको यौल लाउन करना है जो स्थ प्रक यौल डाय दोर रापी आन्य। है प्रमीरियर को और को राइट क्लिक करना एक बाद आपको पर्पर्पेटीख को आप्शंट को होगा बहुत करने के बाद butts मैनन आपशन देखेएगा मैनन आप मिन सन में आपको डिसेबल का टॉप्षन क्लिक करना है 50 या दीसेबल करने के बाद कि आपको स्टाइप fetch a tilde मिए अली इस अड्य दि फ्रैकर इसको ओके कर देंगे यह जाएगा आपका दूसरा setting complete अब चलते हैं हम तीसले सेटिंग की तरह तीसरे सेटिंग के लिए आपको critical से conclusion पर जारा है sınız आपको सَर्च करना है सेटिंग सेटिंग ऊप्सन आपको सेटिंग करना है टाइप करते हूं ma la ting के ठाइबन में के इसको शेटिंग open करने के बाद आपको बहुत सारे options open हो जाएंगे यहां पर फिल से जाना है windows update यहां पर आपको जाके उन सारे options को close करना है जिसकी वाज़ से आपका डाता जादा यूज होता है आपको थिहान रखना है कि इस मिटर्ड कनेक्शन वाले ऑप्सन को एलाव भी रहने देना आफ नहीं करना है इसको ऑन ही रहने देना है जिसके वाज़े से आपका डाटा कम यूज़ होगा हो ओके के एक बार फिर से टेक्शन आपको सब्सक्राइब करना है उसके गसारे अपको चाहिए पूर talents और उयक्रादा यूज़ करेंगे को यूज यह ते आफ़े आफ़का सिंग्अ मिलास्टं के रहे उसके लिए हमको तो Ctrl प्लस Alt प्लस Delete सर्च करके टास्क मेनेजर सर्च करना होगा, टास्क मेनेजर सर्च करने के पाद आपको Startup Apps पे जाना है, उसके थ्रू हम Microsoft Drive या फिर Google Drive को Disable करेंगे, जो हमारा डाटा कंजूम करते हैं, जब बैक अप होता है, आटोमेटिक सिस्टम बैक अप होता है, हमार नहीं देख रहा है, तो कोई बाद नहीं है, आप Google Drive का ही इसको Disable कर सकते हैं, राइट क्लिक करके, ओके, अगर आपके में Microsoft OneDrive सो कर रहा है, तो इसको भी आपको Disable करना है, राइट क्लिक करके, that's it, thank you so much, अगर कोई doubt है, तो comment करके बताओ,